तो गाइस आज हम Guardian of the Galaxy holiday special explain करेंगे, जिसमें हमें आज इस एपिसोड में बहुत से राज जानने को मिलेंगे। और साथ ही हम देखेंगे कि Mantis जब पीटर को उसका बेस्ट Christmas गिफ्ट देती है तो पीटर को Mantis का गिफ्ट पसंद क्यों नहीं आता है? और पीटर को Mantis का दिया Christmas गिफ्ट पसंद क्यों नहीं आता है? ये तो आपको आज की इस वीडियो में ही पता चलेगा। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, क्योंकि आज का वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग और मज़ेदार होने वाला है। तो चलिए ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। इस स्टोरी की स्टार्टिंग एक एनिमेशन स्टोरी से होती है, जिसमें हम पीटर को देखते हैं जो क्रैगलिन के साथ Christmas की तैयारी कर रहा होता है। लेकिन तभी वहाँ योंडू आता है, जो पीटर और क्रैगलिन को Christmas की तैयारी करता देख उनसे खुश नहीं होता है, क्योंकि योंडू को Christmas पसंद नहीं होता है। तभी पीटर योंडू को गुस्सा शांत करने के लिए उसे उसका गिफ्ट देता है, लेकिन योंडू उसको फेंक देता है और Christmas ट्री को पटक पटक कर तोड़ देता है। और वहाँ से जाते हुए पीटर और क्रैगलिन से Christmas के सारे सामान को वहाँ से हटाकर उस जगह को साफ़ करने का बोल के वहाँ से चला जाता है। फिर इसके बाद हम क्रैगलिन को देखते हैं, जो drax और Mantis को अपने और पीटर की बचपन की ये स्टोरी सुना रहा होता है। और क्रैगलिन की बात सुनने के बाद Mantis को पीटर के लिए बहुत बुरा लग रहा होता है, क्योंकि योंडू के मना करने के बाद से पीटर ने कभी भी अपने ग्रह पर Christmas सेलिब्रेट नहीं किया होता है। फिर तभी हम दूसरी तरफ़ रॉकेट और कॉस्मो को देखते हैं और रॉकेट कॉस्मो को उसकी टेलीकिनेसिस की पावर को कंट्रोल करना सिखा रहा होता है। फिर इसके बाद हम मिलर को देखते हैं जो पीटर से कहता है कि वो अर्थ की म्यूज़िक इंस्ट्रूमेंट के बारे में और डिटेल में जानना चाहता है, लेकिन तभी पीटर कहता है कि वो बहुत बिज़ी है, जिसके बाद मिलर अपनी टीम के साथ Christmas सॉन्ग गाने लगता है और इसके बाद पीटर वहाँ से चला जाता है। और तभी हम देखते हैं ग्रूट को जो मिलर का सॉन्ग सुन के डांस कर रहा होता है। फिर इसके बाद हम Mantis को देखते हैं, जिसको मिलर के सॉन्ग से आइडिया आता है कि पीटर को Kevin Bacon और उनके सॉन्ग बहुत पसंद है, इसीलिए वो drax से कहती है कि वो पीटर के Christmas को स्पेशल बनाने के लिए पृथ्वी पर जाकर Kevin Bacon को वहाँ लाने का डिसाइड करते हैं। और साथ ही यहाँ पे हमें ये भी पता चलता है कि Mantis ईगो की बेटी और पीटर की बहन है, लेकिन ये बात drax के सिवा और किसी को पता नहीं होती है। लेकिन तभी drax Mantis से कहता है कि पीटर को बता दो कि तुम उसकी बहन हो, लेकिन Mantis कहती है कि पीटर हमारे डैड और गमोरा के जाने से वैसे ही बहुत सैड है और मैं नहीं चाहती कि मैं उसको ये बात बताकर और दुखी कर दूँ, इसीलिए मैं चाहती हूँ कि मैं अपने भाई का ये Christmas स्पेशल बना सकूँ। और फिर इसके बाद Mantis और drax वहाँ से चुपचाप पीटर को बिना बताए Kevin Bacon को लाने के लिए पृथ्वी के लिए अपना स्पेसशिप लेकर वहाँ से निकल जाते हैं। फिर इसके बाद हम drax और Mantis को पृथ्वी पर देखते हैं जो केविन को ढूँढने लग जाते हैं और इसी दौरान वो एक Christmas कॉस्ट्यूम इवेंट में भी चले जाते हैं, जहाँ सभी लोगों को लगता है कि ये एक इंसान है जिन्होंने बहुत अच्छे कॉस्ट्यूम पहना है, इसीलिए वो सभी लोग Mantis और drax के साथ बहुत फ़ोटोज़ वगैरह खिंचवाते हैं और साथ ही उन्हें कुछ पैसे भी देते हैं और लोगों के साथ खूब मस्ती वगैरह करते करते उनको शाम हो जाती है। जिसके बाद Mantis और drax Kevin Bacon के बारे में पूछने के लिए एक बार में चले जाते हैं, जहाँ उनको केविन के बारे में कुछ जानकारी तो नहीं मिलती है, पर वो वहाँ डांस और ड्रिंक वगैरह करके खूब मस्ती करते हैं। और फिर इसके बाद हम उन दोनों को बाहर के बाहर उदास और मायूस बैठा देखते हैं और तभी वहाँ पास में एक स्टोर की ओनर Mantis की बात सुन लेती है और उनको सुपरस्टार की होम लोकेशन की एक बुक देती है, जिसके बाद वो दोनों सीधा Kevin Bacon के घर की लोकेशन पर पहुँच जाते हैं। फिर इसके बाद हम केविन को देखते हैं जो Christmas सेलिब्रेट करने के लिए अपनी वाइफ और अपने बच्चों का घर आने का वेट कर रहा होता है, लेकिन तभी केविन घर के बाहर गेट पर खड़े Mantis और drax से अपने वीडियो कैमरे की मदद से उन दोनों से बात करता है, जिसमें Mantis और drax Kevin से मिलने की रिक्वेस्ट करते हैं, लेकिन केविन उन दोनों को मना करते हुए वीडियो कट कर देता है। फिर इसके बाद drax और Mantis Kevin के घर में घुसने के लिए पहले drax Mantis को उठाकर गेट के अंदर फेंक देता है और उसके बाद खुद एक ऊँची जंप मार के गेट के अंदर आ जाता है। लेकिन जब वो दोनों घर के अंदर घुस रहे होते हैं तो उन दोनों को घर के बाहर की सजावट बहुत पसंद आती है और तभी drax की नज़र एक टैडी में पड़ती है और वो उसको बहुत पसंद आता है, इसीलिए वो उसको ले लेता है। और Mantis को एक कैंडी कैन पसंद आती है और वो उसको ले लेती है। फिर इसके बाद हम केविन को देखते हैं, जिसको उसके घर के बाहर से Mantis और drax बैल बजाकर उसका नाम लेकर उसको बुला रहे होते हैं। और केविन दोनों की हरकत देख के बहुत डर जाता है, जिसके बाद वो पुलिस को कॉल आकर बता देता है कि दो लोग उसको जान से मारना चाहते हैं। और केविन के डोर न खोलने की वजह से drax डोर तोड़ के अंदर घुस जाता है, जिसके बाद केविन उन दोनों से डर के घर के बाहर भागने लगता है और फिर drax और Mantis Kevin का पीछा करने लगते हैं। लेकिन तभी drax को याद आता है कि उसका टेडी अंदर रह गया है, लेकिन तभी Mantis drax से कहती है कि टेडी को अभी छोड़ो और केविन को पकड़ो। फिर इसके बाद वो दोनों केविन का पीछा करने लगते हैं और जब वो केविन का पीछा कर रहे होते हैं तभी वहाँ पुलिस भी पहुंच जाती है, जिसके बाद पुलिस वाले केविन को सेव कर drax पर गोली चलाने लगते हैं, जिससे drax को गुदगुदी लग रही होती है। और तभी हम Mantis को देखते हैं जो सभी पुलिस वालों को सुला देती है और ये देखकर केविन वहाँ से भागने लगता है, लेकिन तभी Mantis और drax Kevin को पकड़ लेते हैं, जिसके बाद Mantis अपनी पावर से उसको अपने साथ चलने को मना लेती है। और फिर इसके बाद वो तीनों Christmas की गिफ्ट की ढेर सारी शॉपिंग करने के लिए एक शॉप से ढेर सारे गिफ्ट लेकर पृथ्वी से स्पेस के लिए निकल जाते हैं। फिर इसके बाद हम पीटर को देखते हैं जो खाना खा रहा होता है। तभी पीटर विंडो के बाहर ग्रूट को देखता है जो पीटर को देखकर वहाँ से भाग जाता है और पीटर को ग्रूट को देखकर कुछ अजीब सा लगता है, जिसके बाद पीटर को Christmas के सॉन्ग सुनाई देता है और वो रूम से बाहर निकलता है। फिर इसके बाद Mantis drax को लाइट ऑन करने को कहती है और नेबुला को स्नो कराने को कहती है और तभी हम पीटर को देखते हैं जो इतना सब कुछ देखकर चौंक जाता है, जिसके बाद क्रैगलिन पीटर को चौंकाने के लिए सारी लाइट्स को ऑन कर देता है, जिससे पूरी जगह जगमगाने लगती है। और ये देखकर पीटर को समझ नहीं आ रहा होता है कि आखिर ये सब हो क्या रहा है। और तभी हम Mantis और बाकी सभी लोगों को देखते हैं और Mantis सभी लोगों के साथ पीटर को Christmas विश करती है। और फिर इसके बाद हम ग्रूट को देखते हैं जो पीटर के लिए गिफ्ट लेकर आता है और जब पीटर वो गिफ्ट खोलता है तो वो अपने फेवरेट आर्टिस्ट Kevin Bacon को देख खुश तो होता है, पर वो Mantis लोगों से उदास हो जाता है और उनको समझाता है कि तुम किसी इंसान को गिफ्ट में नहीं दे सकते हो। फिर इसके बाद पीटर सब समझ जाता है कि Mantis Kevin को अपनी पावर का यूज करके वहां पर लाई है, इसलिए वो Mantis से केविन को उसके हिप्नोटिज्म से आजाद करने को कहता है, जिसके बाद Mantis Kevin को अपने हिप्नोटिज्म से आजाद कर देती है और केविन होश में आते ही जोर से चिल्लाने लगता है, जिसके बाद रॉकेट अपने फनी अंदाज में केविन से कहता है, हे तोहफे शांत हो जा यार, इतना चिल्ला क्यों रहा है। और रॉकेट की बात सुनने के बाद केविन रॉकेट से कहता है, ये तो बोलने वाला रकून है। जिसके बाद रॉकेट मैं तेरी जान ले लूंगा कहकर केविन पर हमला करने वाला होता है, लेकिन तभी ग्रूट बीच में आकर रॉकेट को पकड़ लेता है। और फिर इसके बाद पीटर केविन को शांत होने का कहकर उनसे अपने दोस्त की तरफ से माफी मांगता है और उनको वापस पृथ्वी पर भेजने के लिए क्रैगलिन से कहता है। और इसके बाद हम केविन और क्रैगलिन को स्पेस शिप में देखते हैं, जहां क्रैगलिन केविन को बताता है कि पीटर आपका बहुत बड़ा फैन है और वो आपको बचपन से फॉलो करता हुआ आ रहा है और वो आपको अपना आदर्श मानता है। और इतना बताने के बाद क्रैगलिन केविन को पीटर की बैक स्टोरी सुनाते हुए केविन को सब बता देता है कि पीटर ने उस दिन के हादसे के बाद से कभी भी Christmas नहीं बनाया है, लेकिन उसको Christmas बहुत पसंद है, इसीलिए हम सब मिलकर पीटर के लिए ये Christmas बहुत स्पेशल बनाना चाहते थे। और क्रैगलिन से पीटर की सैड स्टोरी सुनने के बाद केविन बहुत इमोशनल हो जाता है और पीटर का Christmas स्पेशल बनाने के लिए वो पीटर के दोस्तों के साथ पीटर के लिए एक सॉन्ग गाता है, जिससे सभी लोग बहुत खुश हो जाते हैं और Christmas एंजॉय कर रहे होते हैं। और फिर इसके बाद सभी लोग एक दूसरे को Christmas विश करते हैं और Christmas सेलिब्रेट करने के बाद सभी लोग Kevin Bacon को thanks बोल के उनको वहाँ से पृथ्वी के लिए विदा कर देते हैं। और केविन के जाने के बाद सभी लोग एक दूसरे को गिफ्ट देते हैं, जिसमें पीटर ग्रूट को एक वीडियो गेम देता है और नेबुला रॉकेट को बकी का हाथ देती है और कॉस्मो क्रैगिन को गिफ्ट के तौर पर एक जानवर मार के देता है। इसके बाद हम Mantis को देखते हैं जो drax को वही टैडी देती है जो drax से पृथ्वी पर छूट जाता है और वो टैडी को देख के drax बहुत खुश हो जाता है और Mantis को गले लगा लेता है। फिर इसके बाद हम ग्रूट को देखते हैं जो सबको गिफ्ट बांट रहा होता है, जिसमें हमें टॉयज के ज़रिए drax और Mantis की स्पेस से पृथ्वी की जर्नी की स्टोरी दिखाई जाती है। फिर इसके बाद हम Mantis और पीटर को देखते हैं, जहाँ पीटर Mantis से कहता है कि मुझे यकीन नहीं होता तुमने मेरे लिए इतना रिस्क लिया। जिसके बाद Mantis कहती है कि कैगली ने तुम्हारी और योंडू की किस्मत कहानी बताई थी, जिससे मुझे बहुत दुख हुआ था और फिर हमने तुम्हें खुश करने के लिए ये सब किया। और Mantis की बात सुनने के बाद पीटर हंसने लगता है और Mantis से कहता है कि कहानी का अंत वैसा नहीं था जैसे तुम्हें क्रैगलिन ने बताया था। और इसके बाद पीटर Mantis को बताता है कि योंडू के सब कुछ तबाह करने के बाद जब हमने सारा सामान साफ़ कर दिया था तो योंडू वहाँ दोबारा सब कुछ देखने के लिए आया था और तभी योंडू की नज़र मेरे रखे गिफ्ट पर पड़ी थी, जिसके बाद उसने अपने गिफ्ट को खोलकर देखा जिसमें उसको एक बेबी टॉय मिला था। फिर इसके बाद मुझे भी एक गिफ्ट बॉक्स मेरे रूम में मिला था, जिसको मैंने खोल के देखा था, उसमें मुझे लेजर शूटर मिले थे, जो कि शायद योंडू ने मेरे लिए रखे होंगे। फिर इसके बाद Mantis पीटर की बात सुनने के बाद पीटर को बताती है कि ईगो मेरे भी पिता थे और मैं तुम्हारी बहन हूँ। और Mantis की ये बात सुनने के बाद पीटर बहुत खुश हो जाता है और Mantis से कहता है कि ये मेरा आज तक का सबसे बेस्ट गिफ्ट है। और इतना कहते ही वो दोनों भाई बहन एक दूसरे को हक करते हैं। और फिर इसके बाद हमें एक और बार एनिमेशन स्टोरी दिखाई जाती है, जहाँ हम योंडू को देखते हैं जो पीटर के गिफ्ट को अपने शिप के सामने रखता है। और इसके बाद पीटर और योंडू अपना स्पेसशिप लेकर वहाँ से जाते time merry Christmas happy holiday to all लिखकर वहाँ से चले जाते हैं। और फिर इसके बाद हमें पोस्ट क्रेडिट सीन दिखाया जाता है, जहाँ रॉकेट और कॉस्मो ग्रूट को Christmas ट्री की तरह बहुत सी लाइट से डेकोरेशन करके पूरा सजा देते हैं। लेकिन ग्रूट के हाथ थकने की वजह से वो अपने हाथ नीचे कर देता है, जिस वजह से रॉकेट की सारी डेकोरेशन खराब हो जाती है। और इसी के साथ हमारी आज की ये वीडियो भी यहीं पे एंड होती है।